उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा विभाग में बीते दो दिनों में कुछ कार्रवाइयाँ हुई हैं, जिसे आपको जानना बेहद जरूरी है अगर आप भी शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं। अंत तक जुड़े रहेगा इस वीडियो के साथ बिना किसी पार्ट को स्किप किए हुए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। शुरुआत करेंगे आज की प्रमुख खबर से। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, डीएलएड सत्र 2022-24 में एडमिशन के लिए सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा प्रस्ताव भेजा गया है शासन के पास, जो कि अभी विचाराधीन है। उसी के क्रम में एक बड़ी खबर ये आ रही है कि कई कॉलेज अपने हाथ पीछे खींच रहे हैं डीएलएड में प्रवेश लेने से। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि विगत वर्ष में 2021 में जब डीएलएड में एडमिशन हुए थे तो 50% से भी ज़्यादा सीटें खाली रह गई थीं और इस बार भी उम्मीदें हैं कि अगर शासन अनुमति देता है तो 60% से ज़्यादा सीटें खाली रह सकती हैं। ये एनसीटी के उस आदेश के बाद से हुआ है जिसके अनुसार बीएड अभ्यर्थी भी प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती में शामिल हो सकते हैं। अब डीएलएड की हालत ऐसी हो चुकी है कि कोई भी इसमें एडमिशन लेने के इच्छुक नहीं है और कॉलेज खुद आगे बढ़ करके अपनी मान्यता वापस कर रहे हैं और ये अनुरोध कर रहे हैं कि इस सत्र में उनको कोई भी काउंसलिंग के दौरान उनका नाम शो ना किया जाए। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद सचिव के द्वारा सभी जिला के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को 5 जून 2022 को आरटी एक्ट 2009 के तहत कितने पद रिक्त हैं इन सब का ब्यौरा मांगा गया था। कितने पद स्वीकृत हैं और कितने पद आ, पर अभी सहायक अध्यापक कार्यरत हैं और कितने पद खाली हैं, उन सब का ब्यौरा मांगा गया था। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, प्राथमिक और उच्च प्राथमिक दोनों का डेटा मांगा गया था, जिसमें 7 जून 2022 को अंतरिम रूप से सूचना उपलब्ध कराए जाने की बात कही गई थी। ऐसे लाखों की संख्या में अभ्यर्थियों को इस खबर का वेट था कि आखिर कितने आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं। तो सच्चाई ये है कि अभी मात्र 11 जिलों के द्वारा आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के द्वारा सभी जिला के बेसिक शिक्षा अधिकारी को 7 जून 2022 को पत्र लिखा गया है, जिसमें 11 जिलों को हटाया गया है। सिर्फ इन्हीं 11 जिलों के माध्यम से अभी सूचना उपलब्ध हो पाई है। यहाँ पर फिर से इनसे सभी को निर्देशित किया गया है कि जल्द से जल्द जो भी आरटी एक्ट 2009 के तहत मानक पद हैं उसके अनुसार डाटा उपलब्ध कराया जाए। इसी के बीच अभ्यर्थियों ने आज उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद में उपस्थित होकर के सचिव को एक पत्र दिया है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, बेसिक शिक्षा विभाग में शिक्षक छात्र अनुपात में शिक्षा मित्रों को नियमित शिक्षक के रूप में गणना नहीं किए जाने के संदर्भ में। यहाँ पर आप देख सकते हैं, सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के द्वारा यहाँ पर रिसीविंग की गई है और यहाँ पर अभ्यर्थियों ने ये गुहार लगाई है कि जिस प्रकार से शिक्षा मित्रों को आरटी एक्ट के तहत सहायक अध्यापक नहीं माना जाता है, तो जो छात्र शिक्षक अनुपात के लिए डेटा मांगा गया है उसमें शिक्षा मित्रों को काउंट ना किया जाए। स्क्रीन पर आप अभ्यर्थियों का इमेज देख सकते हैं, जो कि सचिव बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय में उपस्थित होकर के ये ज्ञापन उनको सौंपे हैं। वहीं माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्यालय के माध्यम से बेसिक शिक्षा विभाग से जुड़ी हुई कुछ खबरें ट्वीट के माध्यम से जानकारी दी गई हैं। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, समाज की प्रगति के लिए शिक्षा अत्यंत आवश्यक है। प्रदेश में बड़ी संख्या में बेसिक शिक्षा के स्कूल मौजूद हैं।
उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अभी तक एक लाख तीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती पारदर्शिता से हुई है। प्रदेश सरकार ने शिक्षा की गुणवत्ता हेतु स्कूलों में छात्र शिक्षक अनुपात तय किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, दिनांक सात जून 2022 को रात्रि के लगभग पौने ग्यारह बजे ये ट्वीट किया गया है। साथ ही सीएम ऑफिस के माध्यम से ये भी ट्वीट करके जानकारी दी गई है कि बेसिक शिक्षा विभाग में एनजीओ की भी मदद ली जा रही है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, एनजीओ युवा अनस्टॉपेबल के प्रतिनिधिमंडल द्वारा प्रदेश के विकास से जुड़ने की इच्छा व्यक्त करने पर माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि यह स्वैच्छिक संगठन प्रदेश में शिक्षा के क्षेत्र से जुड़कर अच्छा कार्य कर सकता है। पीपीपी मॉडल में मोड में अच्छे विद्यालय स्थापित करने की संभावना पर कार्य करे। ट्रिपल पी मोड कहने का मतलब कि जो गैर सरकारी संगठन होते हैं, यानी सीधे तौर पर जो प्राइवेट फर्म्स होते हैं, उनका बेसिक शिक्षा विभाग में यहाँ पर हेल्प लेने की बात कही जा रही है। तो कुछ दिन का और वेट करना होगा आपको, जब सभी जिलों के माध्यम से आरटी एक्ट 2009 के तहत डेटा प्रस्तुत हो जाएगा, तब एक्चुअल आंकड़े निकल करके आएंगे कि आरटी एक्ट के मानक के हिसाब से कितने छात्र शिक्षक अनुपात अभी उत्तर प्रदेश में है। उसी के आधार पर यह तय किया जाएगा कि उत्तर प्रदेश में नई शिक्षक भर्ती होगी अथवा नहीं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।